हेलो गाइस, हम लोग SSC GD का स्टैटिक सॉरी जीके वाला प्रीवियस ईयर जितने भी है सारे के सारे हम लोग लेके चल रहे हैं। और हम लोगों ने पता है कि हमने इससे पहले जो है हिस्ट्री ख़त्म कर दी, हम लोगों ने जो है इस बुक की जो है हिस्ट्री ख़त्म कर दी हम लोगों ने पूरी, ठीक है। इसकी मैराथन वीडियो भी, मैराथन की भी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। अभी हम लोग जो है geography में है और इसमें भी जो है इंडियन geography हमारा ख़त्म हो चुका है। आज से जो है हमारा वर्ल्ड geography स्टार्ट होगा। वर्ल्ड geography के जितने भी previous year question है यहाँ पे लिखा हुआ, जैसे कि आप पढ़ पा रहे हो कि विश्व का भूगोल आज से जो है हमारा यहाँ से शुरू होगा। और इससे पहले हम लोगों ने जो है यहाँ तक कर लिया था, गुलमर्ग जम्मू कश्मीर वाला पार्ट यहाँ तक हम लोगों ने कल कर लिया था। अगर आप प्रीवियस क्लासेस नहीं देखते हो तो फिर भाई नुकसान करेगा आपको, ठीक है। और ये जो पीडीएफ है ये है आपका वही बुक का जो आपने देखा, ठीक है, अंकित भाटी सर का SSC GD के लिए जो बुक आती है, तो उस ऐसी ही जो है बेस्ट क्वालिटी में चारों बुक आपको, पांचों बुक इनफैक्ट स्टैटिक जीके भी, ठीक है, SSC GD की आपको कंप्लीट मिल जाएगी। आपको पीडीएफ अगर चाहिए तो seven zero seven zero four nine double four seven six इस पे जो है आपको व्हाट्सअप मैसेज करना पड़ेगा, कॉल मत करना, व्हाट्सअप मैसेज करना, क्योंकि ये मेरा बिजनेस अकाउंट है, ठीक है। आप इसमें व्हाट्सअप मैसेज करना seven zero seven zero four nine double four seven six पे आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगी सारी बुक्स की, ठीक है। तो आपको इसमें घबराना नहीं है पीडीएफ के मामले में। और पीडीएफ देखो किस बेस्ट क्वालिटी में है, तो बुक नहीं लेना है क्योंकि सिर्फ हमारे पास साठ दिन बचे हैं एग्जाम में, और साठ दिन में अगर हम लोग बुक लेंगे तो भाई बहुत लोग क्या है ऑफर का वेट कर रहे हैं, तो वो सब नहीं करना है। तो चलिए आज का हम लोग पहला क्वेश्चन जो है स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी किए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा कहता है कि पृथ्वी के वायुमंडल की पहली परत डैश है। तो हमें जो है परत के बारे में नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग जो है इसको अच्छे से देखते हैं। तो क्वेश्चन ने पूछा है कि पहली परत कौन सी है, तो पहली परत तो क्षोभ मंडल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्षोभ मंडल के बारे में पढ़ लेते हैं कि क्षोभ मंडल का अन्य नाम जो है विभोक विक्षोभ मंडल है, विक्षोभ मंडल है। तो विक्षोभ मंडल का जो अन्य नाम है वो विक्षोभ मंडल है। तो इस क्षोभ के आगे वी लगा दीजिएगा तो बन जाएगा तो इसका पुराना नाम। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई सतह के से लगभग तेरह किलोमीटर, ध्रुवों के पास आठ किलोमीटर तथा विषुवत वृत्त पर लगभग अठारह किलोमीटर है। यानी कि <clears throat> सतह पे जहाँ पे हम लोग हैं वहाँ से अगर तेरह किलोमीटर ऊपर जाइएगा तो आपको क्षोभ मंडल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? क्षोभ मंडल मिल जाएगा। अब है मौसम संबंधित घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है। अब यानी कि जैसे भी कोई भी मौसम में परिवर्तन होता है, जैसे कि बादल बनते हैं, बारिश होती है, हवाएं होती है, तूफान आते हैं, तो सब के सब जो है पहली परत जो है हमारी क्षोभ मंडल <clears throat> जो है इसी क्षोभ मंडल में सारी घटनाएं पॉसिबल है। अब देख लेते हैं कि क्षोभ मंडल में जेट स्ट्रीम धाराएँ प्रवाहित होती है। कौन सी? जेट स्ट्रीम। तो भूमध्य रेखा के ऊपर क्षोभ जो सीमा का तापमान कितना है? माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस। जो हमारी भूमध्य रेखा है उससे ऊपर में जो है क्षोभ सीमाएँ जितनी भी है उसका तापमान माइनस अस्सी डिग्री है। ये होती है समताप मंडल, जो कि ये बहुत क्वेश्चन आता है। इसकी ऊंचाई कितनी है? लगभग पचास किलोमीटर ऊपर, ठीक है। <clears throat> तो मौसम संबंधित घटनाएँ इसमें नहीं होती, इसीलिए वायुयान उड़ानों के लिए इस मंडल की स्थिति आदर्श होती है। यानी कि आप इस कॉन्सेप्ट को ऐसा समझ सकते हो कि जो वायुयान है, यानी कि हमारे जहाज जितने भी हैं, ठीक है, वो जो है ना समताप मंडल में उड़ते हैं। क्यों? क्योंकि बारिश होना, मौसम खराब होना, वो सब तो नीचे ही होता है, क्षोभ मंडल में ही हो जाएगा सारा का सारा। तो ऊपर में जो है कोई ऐसी घटना नहीं होती है, तो बादल के ऊपर ही चलता है हमारा, देखा जाए तो, ठीक है, जहाज वगैरह। तो वहाँ पे कोई मौसम संबंधित घटनाएँ होती नहीं है, चाहे कितनी तेज तूफान हो, कितना तेज बारिश हो, कोई असर नहीं करता है हमारे जहाज वगैरह पे। तो इसलिए सेफ, इसलिए देखते हैं कि ज़्यादा दुर्घटना देखने को नहीं मिलती है। अब देख लेते हैं हम लोग अगला पार्ट क्या है कि ओजोन परत समताप मंडल का ही भाग होता है। तो ओजोन परत के बारे में हम लोगों ने बहुत सुना है, वह किसका पार्ट होता है? वह होता है समताप मंडल का ही भाग होता है। ओजोन परत की मोटाई को डॉब्सन इकाई, ये इंपॉर्टेंट याद रखना, डॉब्सन में मापा जाता है। क्या मापा जाता है? डॉब्सन इकाई में मापा जाता है। अब आता है मध्य मंडल। क्या आता है? मध्य मंडल। तो इसकी ऊंचाई समुद्र तल से लगभग 50 से 80 किलोमीटर है, 50 से 80 किलोमीटर, यानी कि आपका समताप मंडल से थोड़ा सा ऊपर। अब आता है इस मंडल की न्यूनतम तापमान की सीमा को जो है मेसोपॉज, मेसोपॉज कहा जाता है। अब देखते हैं तापमंडल। तापमंडल क्या है? एक था समताप मंडल, एक है तापमंडल। तापमंडल क्या है कि दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, एक आयन मंडल और एक बहिर्मंडल, ठीक है, या आयतन मंडल इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आयतन मंडल। तो आयन मंडल क्या होता है? आयन मंडल होता है, इसकी ऊंचाई जो है 80 से 640 किलोमीटर के मध्य, कहाँ? समुद्र तल से। कुछ स्रोतों में स्रोतों में इसका विस्तार 400 किलोमीटर तक माना जाता है। आयन मंडल क्या, यानी कि सबसे ऊपर का पार्ट हम लोग मान सकते हैं, ठीक है। तो आयन मंडल से ही अरोरा ऑस्ट्रालिस व अरोरा बोरियालिस जैसी परिघटनाएं घटित होती है। तो कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, इस पॉइंट को अच्छे से याद रखना कि आयन मंडल में ही अरोरा ऑस्ट्रालिस और अरोरा बोरियालिस जो है घटनाएँ घटित होती है आयन मंडल में। आयन मंडल में ही संचार उपग्रह स्थापित किए जाते हैं, यानी कि जितने भी हमारे सैटेलाइट्स वगैरह हैं वो कहाँ हैं, वो सब के सब आयन मंडल में स्थित है। आयन मंडल में ही सारे के सारे सैटेलाइट्स को भेजे जाते हैं। यानी कि कितना दूर सैटेलाइट को भेजा जाता है, 80 से 640 किलोमीटर तक फैला हुआ है, तो 80 किलोमीटर तक ऊपर जाएगा पहले तो, और उसके बाद जो है कहीं पर भी उसको छोड़ देगा। अब देखो कि हम लोग कितना प्रैक्टिकल होके पढ़ रहे हैं इसको। अब बात कर लेते हैं बहिर्मंडल या आयतन मंडल। तो वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को बहिर्मंडल या आयतन मंडल कहा जाता है। वान अलेन रेडिएशन बेल्ट आयतन मंडल में ही पाया जाता है। कौन सा? वॉन अलेन रेडिएशन बेल्ट कहाँ पाया जाता है? आयतन मंडल में ही पाया जाता है। तो एक क्वेश्चन में कितना टाइम लग गया आप देख लो, कितना बड़ा एनालिसिस था इसका। तो ऐसी ही प्यारी सी बुक है ये, और SSC GD के सारे के सारे प्रीवियस ईयर इसमें कंप्लीट है और आपको एक्स्ट्रा कहीं से नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो आप लोग इसको आराम से मेरे पास से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगला आता है कि भारत एशिया के किस भाग में स्थित है। तो सबको पता है कि दक्षिण एशिया में भारत जो है वो दक्षिण एशिया में स्थित है, एशिया में। तो एशिया को बेरिंग जल संधि उत्तरी अमेरिका से अलग करती है। एशिया को जो है बेरिंग जल संधि उत्तरी अमेरिका से अलग करती है। यह यानी कि उत्तरी अमेरिका और भारत के बीच में, एशिया के बीच में कौन सी संधि है, वो है बेरिंग संधि। जो वही बेरिंग संधि जो है हमें उत्तरी अमेरिका से एशिया को अलग करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित है। अगला पॉइंट है कि विश्व की सबसे गहरी झील जो बैकाल झील है वो रूस में स्थित है, और रूस कहाँ है? एशिया में ही है। तो विश्व की सबसे गहरी झील जिसको बोलते हैं बैकाल झील, वो रूस में स्थित है। अगला पॉइंट है विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर जो झील है वो भी एशिया में स्थित है। यूराल पर्वत एशिया को यूरोप यूरोप की सीमा से अलग करता है। कौन सी पर्वत? यूराल, यूराल पर्वत। तो बहुत कुछ नया सीखने को मिल रहा होगा आपको, ठीक है। तो अच्छे से सीखना, इस सेशन को दोबारा देखना, अगर पसंद आए तो लाइक करो। यूराल पर्वत एशिया को यूरोप की सीमा से अलग करती है। कौन सी पर्वत? यूराल पर्वत। अगला पॉइंट है विश्व का सबसे जो है नीचा स्थान जिसको स्थल मंडल के अनुसार मृत सागर एशिया का ही भाग है। इसको बोलते हैं विश्व का सबसे नीचा स्थान, वो कौन सा है? मृत सागर है। कौन सा है? मृत सागर है। इसका एनालिसिस भी देखो कितना लंबा चौड़ा है। अगला है विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो कि एशिया में ही स्थित है। तो विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग जिसको बोलते हैं ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, वो भी एशिया में है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार जो कि एशिया का ही भाग है। माउंट एवरेस्ट 8848 विश्व की सबसे ऊंची चोटी ये भी एशिया में है। भूटान को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहते हैं, वो ये भी कहाँ है? एशिया में स्थित है। एशिया में स्थित रूस के भाग को साइबेरियन कहा जाता है। एशिया देखो दोनों कंट्री में, दोनों मतलब की जगह है, वो आपके यूरोप साइड भी आता है और, और ये आपका जो है आ, एशिया में भी आता है। तो जो रूस का जो है मतलब ऐसा भाग जो जो कि एशिया में आता है उसको साइबेरियन कहा जाता है। क्या कहते हैं? साइबेरिया कहा जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। अब अगला है कि सुएज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। कौन सी नहर? सुएज नहर। अगला पॉइंट है, म्यांमार अपने सुंदर बौद्ध मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। ये भी कहाँ है? एशिया में। हम लोग पूरे एशिया में घूम रहे हैं अभी। विश्व में सर्वाधिक डाकघर वाला देश कहाँ है? भारत है। सबसे ज़्यादा डाकघर जो है अपने इंडिया में है। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी महावेली गंगा है। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी गंगा तो है, हम अपने साथ भारत की गंगा है, पच्चीस सौ किलोमीटर तक जो है फैली हुई है। तो गंगा बोलेंगे हम लोग भारत की, लेकिन महावेली गंगा कहाँ की है? श्रीलंका की है। एशिया का सबसे छोटा देश मालदीव है, जिसको हिंद महासागर का मोती भी कहा जाता है। एशिया यानी मालदीव कहाँ है? मालदीव आपका हिंद महासागर में है। इसे हिंद महासागर का मोती कहते हैं और यह एशिया का सबसे छोटा देश है। जावा द्वीप को इंडोनेशिया का हृदय कहा जाता है, यानी कि धड़कन, दिल। म्यांमार को स्वर्ग पगोड़ा का देश कहते हैं। म्यांमार को स्वर्ण पैगोड़ा का देश कहा जाता है। किसको? म्यांमार को। अब अगला क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन डिस्कस करने में कितना टाइम लग गया सोचो, कितना डिटेल मतलब इसमें आपको मिल जाता है। कहाँ कहाँ भाग रहा है डिस्प्ले। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सौर मंडल का बाह्य ग्रह है? कौन सा है? शनि। शनि जो है इनमें से पृथ्वी, शुक्र, शनि और बुध, ये सभी जो है जो बाह्य ग्रह है। तो आंतरिक आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह हमें पता होना चाहिए। तो चंद्रमा जो है पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है, बच्चा भी जानता है। आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह किसे कहते हैं? आंतरिक बोले या फिर पार्थिव बोले, बात एक ही है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये सब आंतरिक ग्रह हैं। और बाह्य यानी कि जोवियर, जोवियर ग्रह किसे बोलते हैं? बृहस्पति, शनि, वरुण और अरुण, ठीक है ना, ये सभी क्या है? बाह्य ग्रह है। तो आपको ऑप्शन में मिल सकता है एग्जाम में, ध्यान देना है। तो सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध है तथा सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह भी है। कौन सा? बुध। बुध सूर्य की परिक्रमा करने में कम से कम अट्ठासी दिन लेता है। तो जो बुध है वह सूर्य की परिक्रमा करने में कम से कम अट्ठासी दिन लेता है। यानी उन लोगों का अगर जो बुध में रहता होगा उनका अट्ठासी दिन में ही एक साल हो जाएगा, हमारा से तीन सौ पैंसठ दिन में होता है। शुक्र को सांझ का तारा, भोर का तारा भी कहते हैं, ठीक है। शुक्र को ही पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहते हैं। मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं। इसका यह रंग, लाल रंग आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। किसके कारण? आयरन ऑक्साइड के कारण। अगला है, शुक्र सूर्य एवं चंद्रमा के बाद तीसरा सबसे चमकीला खगोलीय पिंड है। सूर्य सबसे ज्यादा चमकीला, उसके बाद आपका चंद्रमा और उसके बाद शुक्र, ठीक है ना। तो शुक्र को ही सांझ का तारा, भोर का तारा कहते हैं। शुक्र को ही पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं। और पृथ्वी जो है आपका चमकीला खगोलीय पिंड है सूर्य और चंद्रमा के बाद। शुक्र के बारे में इतना चीज़ें याद रख लेनी है। अगला क्वेश्चन है, मकर संक्रांति उत्तरायण जिसे हम बोलते हैं कि शुरुआत का प्रतीक क्या है, यह डैश को मनाई जाती है। उत्तरायण की शुरुआत का प्रतीक है, है ना। इसे मनाया जाता है चौदह जनवरी को। जो मकर संक्रांति है कि फिक्स है कि चौदह जनवरी को मनाया जाता है। अगला है वसंत विश्व विषुण विषुव, ये इक्कीस मार्च को। अगला है शरद विषुव, ये तेईस सितंबर को मनाया जाता है। चलिए इसके कुछ पॉइंट्स और है डिस्कस कर लेते हैं। तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री उत्तरी तथा दक्षिण अक्षांश के मध्य स्थित पेटियों को अश्व अक्षांश कहा जाता है। भारतीय समय जीएमटी से जीएमटी को देखिए, भारतीय समय मानक जो है जीएमटी, जिसे ग्रीनविच मीन टाइम कहते हैं। जीएमटी की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो हमें ध्यान देना है। इसे बोलते हैं ग्रीनविच मीन टाइम से पाँच घंटा तीस मिनट आगे रहता है भारतीय समय, ठीक है ना। यानी कि साढ़े पाँच घंटा जो है भारतीय समय आगे है जीएमटी से, यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम से आगे है। भारतीय मानक समय रेखा भारत को बेरासी पॉइंट पचास डिग्री देशांतर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से होकर गुजरती है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एस आकार का महासागर है? तो अटलांटिक, हमें पता है, ये तो बहुत पहले से रटते हुए आ रहे हैं। देखो ये सब क्वेश्चन 2023 के सारे क्वेश्चन हैं, जो 24 के भी होंगे, इसमें 22 के भी होंगे, 20 के भी होंगे और 19 के भी होंगे। अटलांटिक सागर जो है आपका एस आकार का है, ठीक है। तो अब देखते हैं, पृथ्वी पर पांच महासागर है। पहला कौन सा है? प्रशांत महासागर। अब इन पांच महासागरों के बारे में हमें डिटेल में डिस्कस करना है। यह सबसे बड़ा तथा सबसे गहरा जो है बंदरगाह है। मरियाना गर्त जो विश्व का सबसे गहरा गर्त है वो प्रशांत महासागर में स्थित है। कौन सा गर्त? मरियाना गर्त। कहाँ है? प्रशांत महासागर में। ज्वालावृत या अग्निवलय प्रशांत महासागर में स्थित है। अटलांटिक महासागर दुनिया, अब दूसरा आ गया अटलांटिक महासागर, ठीक है ना। तो दुनिया में व्यापार और वाणिज्य के अनुसार सबसे व्यस्तम महासागर है कौन सा? अटलांटिक। और यही जो था आपके एस आकार का महासागर है, कौन सा? अटलांटिक। ये सबसे व्यस्तम जो है महासागर माना जाता है। अब अगला है हिंद महासागर, एकमात्र महासागर जिसका नाम किसी देश के नाम पर पड़ा है, यानी कि अपना देश भारत, हिंदुस्तान के नाम पे पड़ा हिंद महासागर। ये इकलौता महादेश है। आर्कटिक महासागर है चौथा, और पांचवा है दक्षिणी महासागर जिसको बोलते हैं अंटार्कटिक, अंटार्कटिक।
ठीक है, एक होता है आर्कटिक, एक होता है अंटार्कटिक, जिसको हम लोग दक्षिणी महासागर भी कहते हैं। पनामा नहर अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। कौन सी नहर? पनामा नहर जो है वो अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है हमारा थर्टी एट्थ नंबर, विश्व के जल संसाधनों में भारत का अंश कितना है? तो चार प्रतिशत है। ठीक है, तो विश्व में जितने भी जल संसाधन है उसमें भारत जो है चार प्रतिशत इनका भागीदार है। तो महासागरीय जल का अधिकतम तापमान दोपहर दो बजे तथा न्यूनतम तापमान सुबह पाँच बजे रहता है। महासागरीय जल का जो है सबसे अधिकतम तापमान कब होगा? दोपहर के दो बजे और न्यूनतम तापमान सुबह के पाँच बजे। तो सागरीय जल का अधिकतम तापमान अगस्त में तथा न्यूनतम तापमान जो है फरवरी में होता है। अगस्त में जो है सबसे ज़्यादा सागरीय जल में तापमान होता है। और समय की बात करें तो महीने की बात थी, और समय की बात करें दोपहर में दो बजे जो है सबसे ज़्यादा तापमान और न्यूनतम तापमान पाँच बजे। अगला है सौर गैसों सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। सौर गैस सागर जो है कहाँ है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। सौर गैसों, सौर गैस जो है एक, एक पुर्तगाली शब्द है जिसका अर्थ होता है घास। सार गैसों, सॉरी सार गैसों में सौर गैसें पढ़ रहा हूँ, सार गैसों। अगला है पृथ्वी के एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह की पहचान कीजिए। जो पृथ्वी है उसका एकमात्र जो है प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा है। क्या है? चंद्रमा है। हमें ध्यान देना अच्छे से, तो है चंद्रमा है। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा को जो है सेलेनोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? सेलेनोलॉजी। अब सेलेनोलॉजी क्या है? आपका चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने का विज्ञान की शाखा है। क्या है? सेलेनोलॉजी। इसको याद रख लेना इस पॉइंट को अच्छे से, आगे भी काम आएगा अन्य एग्जाम के लिए। शांति सागर चंद्रमा पर स्थित है। शांति सागर कहाँ स्थित है? चंद्रमा पर स्थित है। चंद्रमा का उच्चतम पर्वत जो है वो लिबटज है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा से पृथ्वी से चंद्रमा लगभग सत्तावन प्रतिशत भाग ही देखा जा सकता है। हम लोग जो हैं जितना भी चांद को देखते हैं उसका 57% ही पार्ट देख पाते हैं, यानी इसकी बची भी जो 43% भाग है वो हम लोग नहीं देख पाते हैं, उतनी हमारे पास क्षमता नहीं है। पवनों का देश कहे जाने वाले देश की पहचान कीजिए तो डेनमार्क। डेनमार्क जो है उसे पवनों का देश कहा जाता है, यानी कि वहाँ पे हवाएं ज़्यादा चलती है। यूक्रेन को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया कहा जाता है। यूक्रेन जो है इतना वहाँ पे अन्न भंडार है कि वो सभी देशों को अच्छे से जो है पेट उसका भर सकता है। तो यूक्रेन ही है, इसीलिए चीन इसके पीछे पड़ा ना, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब उपज है वहाँ के खेतों में, इसीलिए रूस और यूक्रेन का आप लोगों ने युद्ध के बारे में सुना होगा। इटली को यूरोप, यूरोप का भारत कहा जाता है। अब बताओ, यूरोप का भारत इटली को कहा जाता है, क्यों? क्योंकि भारत में जो क्वालिटी है वो इटली में पाई जाती है। फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है, फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। नॉर्वे को फियोर्ड तटों का देश कहा जाता है। किसे? नॉर्वे को। क्या कहते हैं? फियोर्ड तटों का देश। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल खेल मैदान कहा जाता है। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल मैदान कहा जाता है। अगला है स्विट्जरलैंड को, स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल मैदान कहा जाता है। फ्रांस को लघु यूरोप कहा जाता है। फ्रांस को क्या कहते हैं? लघु यूरोप। तो दोस्तों हम लोगों ने 40 क्वेश्चन ख़त्म कर लिए और इसी में हमें 20 मिनट लग गया। तो यानी कि आज हमारा जो है जितनी क्लास थी उसको हम लोगों को यहाँ तक ही समाप्त रखते हैं और अच्छे से इस क्लास को देखिए। कल से जो है हम लोग पक्का 20 क्वेश्चन लेके चलेंगे, ठीक है। और इसमें 180 के आसपास क्वेश्चन है, तो समझ जाओ कि मतलब और 2-3 क्लास होंगे और हमारा भूगोल जो है ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद जनगणना शुरू हो जाएगी हमारी, ठीक है। क्या हो जाएगी? जनगणना शुरू हो जाएगी। मैं फिर एक बार बता दूं, SSC GD की 5 बुक हमें पढ़नी है। कितनी? 5 बुक, और रोजगारविद अंकित की ही पढ़नी है, आर डब्ल्यू ए की, ठीक है। और इन सब बुक्स को आप इजीली परचेस कर सकते हो, इजीली मतलब पीडीएफ पढ़ो उसका यार, क्यों बुक का ऑफर का वेट कर रहे हो, इतना कहाँ से पैसे लाओगे, ऊपर से क्यों वेट करना है इतने दिन बुक के लिए, ठीक है ना। मेरे बात मानो तो आप सत्तर सत्तर उनपचास चवालीस छिहत्तर पे आप मैसेज करके आप जो सारी की सारी बुक्स मुझसे ले सकते हो, व्हाट्सएप पे मैसेज करना। चलिए बाकी मिलते हैं, फ्रॉड से बच के रहना। बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.